केलांचल टाइम्स हर ख़बर पर हमारी नज़र नमस्कार आप देखे हैं केलांचल टाइम्स और मैं हूँ आपके साथ जग्यासा सेंग जारखन के वित्त मंत्वी रामेश्वर राम ने काफी जादा विवाधत बयान दे दिया है उनके इस बयान की शोशल मीडिया पर काफी आलोचना की जा रही है हम आपको बता दे कि उनके इस बयान से समदाइक भावनाओं को ठेज पहुँच रहे के साथ साथ जातिवाद को भी बढ़ावा देता है इसके साथ है उन्होंने कहा कि गाउं में रहने आदिवासियों के सकर को उचा उठाने के लिए सतकार लागातार प्रयास कर रही है अगर वन कानून का सही तरीके से पारण हो तो पलायन नहीं होगा उन्होंने कहा कि एक समय था जब राची आदिवासियों का नवास था यहां के इलाके भी उन्हीं के नाम से रखे जाते थे पर आज वो इलाके और नाम तो हैं लेकिन महां आदिवासी नहीं रहते आदिवासियों के कमजोर होने के कारण उनका शोशन किया जा रहा है उन्होंने कहा कि राची की जमीन दूसरे के हाथों में चली गई है राची में बिहारी और मारवारी आकर बस गए है और आदिवासि कमजोर हो गए है और लागतार उनका शोशन हो रहा है रामेश्वर और राव के इस बयान पर दिपिका पांडे सिंग ने ट्वीट करता है ये किसी एक व्यक्ति विशेश की सोच हो सकती है इंडिया की नहीं भारतिय इतिहास की सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रेस आज भी जोडने पर विश्वास रखती है तोडने में नहीं तनद रहे जब भारत एक है तो इसके हर राजे हर जले हर धर्म जाती के लोग भी एक हैं इस पर कुमार गौरव ने ट्वीट किया कि इंडिया की सोच है कि हिंदू मुस्लिम सीख हिसाई आपस में है भाई भाई यह बयान कॉंग्रेस के विचार धारा के विप्रीश है और कॉंग्रेस की आत्मा को शोट पहुचाने का कारे करता है बिट्सा की महान धर्टी पर रहने वाला हर वेक्ति जार खंडी है और अपने कर्मों से इस धर्टी को सीज राज के लांचल टाइम हर खबर पर हमारी नज़र